Okay, good afternoon everyone. Last class हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट किया था, तो आज हम लोग इसका क्वेश्चन भी करेंगे और हम लोग बैलेंस शीट भी देखेंगे, राइट? तो हमने आपको पीएल का पूरा फॉर्मेट बताया था, right? I had told you how to calculate net profit, right? Financial statements में अपने को पीएल बनाना पड़ता है, बैलेंस शीट बनाना पड़ता है, cash flow statement, statement of changes in equity and notes to accounts, right? पूरा ही हमारे करिकुलम में है। हमने जो पीएल देखा था उसमें हमारा था स्टेटमेंट ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव इनकम का दो पार्ट होते हैं, एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और एक अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, राइट? वहां पे पावर है, पावर को ऑन कर दो तो बस छोड़ दो। So net profit and loss account से हमारा नेट प्रॉफिट आता है, that is income minus expenses. तो मैंने आपको दिखाया था नॉर्मल इंश्योरेंस कंपनी का इनकम कैसे आता है और नॉर्मल बिजनेस का भी इनकम कैसे आता है, दोनों मैंने आपको दिखाया था। हमने आपको बोला भी था आपके एग्जाम में दोनों टेस्ट होगा, एक नॉर्मल कंपनी का अकाउंटिंग भी टेस्ट होता है और इंश्योरेंस कंपनी का भी टेस्ट होगा, हालांकि बैंकिंग कंपनी का भी मैं आपको सिखाऊंगा। सो ये हमने फॉर्मेट दिया था, this is vertical format. बचपन में अगर किसी ने अकाउंटिंग किया तो उन्होंने टी फॉर्मेट में किया होगा, राइट? जहां पे क्रेडिट साइड में इनकम दिखाते हैं एंड डेबिट साइड में सारा एक्सपेंसेस लिस्ट आउट होता है। बट ये हमारा कोई हॉरिजॉन्टल फॉर्मेट नहीं, this is vertical format. इसको क्या बोलेंगे अपन? ये हमारा वर्टिकल फॉर्मेट है, this is vertical format, ठीक है? ये हमारा वर्टिकल फॉर्मेट है। It's a new batch for April diet, ठीक है? तो हमने देखा था revenue less cost of sales, gross profit आ गया। उसके बाद हमारा ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, ऑपरेटिंग में हमारा एक एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेटेड होता है, एक सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन रिलेटेड होता है, तो हमारा ऑपरेटिंग प्रॉफिट आता है। उसके बाद हम लोग अदर इनकम, अदर इनकम में क्या आएगा? अगर हमने कम कहीं पे इन्वेस्टमेंट किया तो वहां से इंटरेस्ट इनकम आएगा। अगर हमने किसी में किसी कंपनी के शेयर में इन्वेस्ट किया तो वहां से डिविडेंड इनकम आएगा। लेस फाइनेंस कॉस्ट, अगर हमने बोरो किया है तो हम लोन पे इंटरेस्ट पेमेंट करेंगे, तो ये हमारा प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ जाएगा, लेस टैक्सेस, तो हमारा नेट प्रॉफिट आ गया। उसके बाद हम अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, जैसे मैंने आपको बताया था ना, net profit is realised profit, whereas other comprehensive is unrealised, like revaluation of fixed assets. हमने हमारे एसेट्स को रिवैल्यू किया है, राइट? क्या था इसमें?
Revaluation of fixed assets. मैंने आपको बताया था कॉन्सेप्ट होता है हिस्टोरिकल कॉस्ट कॉन्सेप्ट। वो क्या बोलता है, एसेट को अपन को ओरिजिनल कॉस्ट पे दिखाना चाहिए। जिस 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 प्राइस पे हमने एसेट को खरीदा है हमको एसेट उसी प्राइस पे दिखाना चाहिए। बट उसमें प्रॉब्लम क्या है, what is the problem? True value नहीं मालूम चलेगा, net worth calculation would be very difficult, right? Mergers and acquisitions हो रहा है, टेक ओवर्स हो रहा है, तो उसमें ये वैल्यू नहीं चलेगी। तो हम लोग एसेट को रिवैल्यू करते हैं, बट रिवैल्यू करने से क्या हमारे बैंक बैलेंस बढ़ जाएगा? तो इसको अनरियलाइज्ड प्रॉफिट बोलते हैं, राइट? इसमें और भी बहुत सारे चीज आते हैं अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम में, but as far as your exam is concern they will be talking about only revaluation, right? Okay, so ये हमने प्रॉपरली आपको पूरा पीएल का फॉर्मेट दे दिया है। तो अभी हम लोग एक क्वेश्चन लेंगे पास्ट ईयर का, right, and accordingly we will solve it. Can you just give me the material once? सबके पास है? बुकलेट थ्री में आई गेस, है ना? एक सेकेंड, हाँ बुकलेट थ्री है, पेज सेवेंटी फोर। हम्म, ये हम लोग करेंगे अप्रैल 2013 में आया हुआ क्वेश्चन है ये। ये हमारा अप्रैल 2013 में आया हुआ क्वेश्चन है ये, राइट? यू टेक फोटो ना। तुम लोग का बुक डिलीवर नहीं हुआ क्या अभी तक? तो लाई क्यों नहीं, बोला था ना लाने के लिए।
Right now exam में आपको जर्नल एंट्री करने नहीं बोलेगा, आपको लेजर अकाउंट बनाने नहीं बोलेगा, राइट? आपको सीधा बोलेगा फाइनल अकाउंट बनाओ। अगर आप ध्यान से देखोगे अप्रैल 2013 में जो क्वेश्चन आया था, you have been asked to assist holder a manufacturing company to prepare its annual accounts. The following information has been obtained from the company's bookkeeping records. Bookkeeping records मतलब they will give you a trial balance, right? क्या करेगा वो लोग आपको एक ट्रायल बैलेंस देगा। ये ट्रायल बैलेंस क्या होता है मालूम है? This contains it will contain list of all items, ठीक है? ये ट्रायल बैलेंस में क्या होगा, it will contain list of all items, सारा आइटम जितना भी है ना इनका लिस्ट रहेगा पूरा। जैसे कि सारा का सारा एक्सपेंसेस आपको दिखेगा यहाँ पे, एंड सारे एक्सपेंसेस का डेबिट बैलेंस होगा। सारा का सारा इनकम आपको दिखेगा, उनका क्रेडिट बैलेंस होगा। सारा का सारा एसेट्स आपको दिखेगा, राइट, उसका डेबिट बैलेंस होता है। सारा का सारा लाइबिलिटीज ऑब्लिक कैपिटल इनका क्रेडिट बैलेंस होगा। अल्टीमेटली ये ट्रायल बैलेंस मैच करता है ना। होता क्या है, डे टू डे एक्टिविटीज को अपन रिकॉर्ड करते हैं, right? Every day to day activities, exchange of goods services is recorded. सारा हम लोग डे टू डे एक्टिविटीज को अच्छे से रिकॉर्ड करते हैं। रिकॉर्ड करने का रूल्स है, there are golden rules as far as modern approach. There are two ways. One, you can follow traditional approach, another you can follow modern approach. Traditional approach में हम लोग आइटम्स को क्लासिफाई करते हैं personal, real, nominal, and then we apply the golden rule. Modern approach which is known as American approach, उसमें हम लोग asset, liability, expense, income, right? Just hold on.
CB1,
CB1 इसमें जाके बैठ।
ठीक है। तो ये हमारा, uh, लिस्ट ऑफ ऑल आइटम्स है। So you can go by, uh, traditional approach, you can go by modern approach. Modern approach में एसेट लायबिलिटी एक्सपेंस इनकम, उसके भी रूल्स होते हैं डेबिट एंड क्रेडिट के। There is an increase in resources, asset will be debited. There is an increase in source obligation, liability will be credited. Benefit received, expense will be debited. Benefits provided, मतलब बेनिफिट जब आप प्रोवाइड करते हो तो बदले में आपको पैसे मिलते हैं, तो इनकम will be credited. तो Best वे होता है अमेरिकन अप्रोच, मॉडर्न अप्रोच को फॉलो करना, because ultimately जब आप फाइनें-, Financial स्टेटमेंट बनाते हो तो उस समय आपको पर्सनल रियल नॉमिनल के हिसाब से आप, अ, प्लेस नहीं कर पाओगे आइटम्स को, आपको प्लेस करना पड़ेगा asset liability expense income. So it is better when you do journal entries at that point of time you think about which is asset which is expense. अभी क्या है, कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग जो है ना, जैसे Tally is one of the most renowned accounting software in India, और भी बहुत सारे हैं। सो वो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में क्या होता है मालूम है, आप जर्नल एंट्री पास करते हो, लेजर अपने आप बन जाता है, ट्रायल बैलेंस अपने आप बन जाता है, फाइनल अकाउंट भी अपने आप बन जाता है। तो उसमें क्या है, जब आप आइटम क्रिएट करते हो ना, वहां पे जब लेजर आइटम क्रिएट, वहां पे आइटम्स क्रिएट करने पड़ते हैं। जब वहां पे आप लेजर आइटम क्रिएट करते हो तो ऑटोमेटिकली आपको पूछता है वो, जैसे सैलरी अकाउंट अगर आप क्रिएट करोगे आपको पूछेगा ये क्या है, तो उसी समय आप बता दोगे ये एक्सपेंस है। तो सैलरी रिलेटेड आप जितना भी एंट्री करोगे वो आपको इनकम से माइनस कर देगा अपने आप, क्योंकि वो एक्सपेंस है। वैसे आप फर्नीचर शुरू में आप बोल देते हो ये एसेट है, तो फर्नीचर रिलेटेड आप जितना भी एंट्री करते हो वो आपका बैलेंस शीट को इफेक्ट करता है। मैनुअल अकाउंटिंग में क्या होता है, जर्नल भी हमको करना पड़ता है, लेजर भी हमको बनाना पड़ता है। लेजर में लेजर क्या होता है, जैसे मान लो कैश का लेजर बन रहा है, what is that, cash से रिलेटेड काफी सारा ट्रांजैक्शन है, पैसा आता जाता आता जाता आता जाता है, तो कैश का हम एक लेजर बनाएंगे जिसमें हम लोग सारा इनफ्लो आउटफ्लो ऑफ कैश लिखेंगे, अल्टीमेटली मेरा कैश का नेट पोजीशन आ जाएगा। तो ये जो, ये जो एसेट होता है ना, ये एज ऑन होता है, ये लायबिलिटी होता है एज ऑन होता है आज के दिन। इन दोनों को माइनस करेंगे हमारा नेटवर्थ आ जाएगा। ये हमारा फॉर the year होता है एक्सपेंस वाला, ये वाला भी हमारा फॉर द ईयर होता है इनकम वाला।
एक्सपेंस इनकम पूरे साल का है, जैसे मैंने सैलरी हर महीने पेमेंट किया तो बारह महीने का सैलरी का टोटल होगा यहाँ पे। मैंने साल में पचास बार खरीदा है तो पचास बार का टोटल का परचेज यहाँ पे रहेगा। मैंने रेंट पेमेंट किया तो पूरे बारह महीने का रेंट का टोटल यहाँ रहेगा। तो ये जो ट्रायल बैलेंस आपको दे देगा एग्जाम में, मतलब ये सारा आइटम्स आपने रिकॉर्ड कर लिया है during the year. These are recorded items. क्या recorded item? These are during the year recorded ones. इसको खाली प्लेस करना है। ये चला जाएगा आपका एसओसीआई में, पीएल में, ये चला जाएगा एसओसीआई में, ये चला जाएगा एसओएफपी में, ये चला जाएगा एसओएफपी में। समझ रहे हो कि नहीं? So these are recorded items. इसको क्या बोलते हैं हम लोग? रिकॉर्डेड। क्या? Recorded Financial items. और इनकी प्लेसिंग एक ही जगह होगी, या तो पीएल में या बैलेंस शीट में, दो जगह नहीं होगी। जैसे कैश का हमारा नेट बैलेंस आ चुका है, डेटर कस्टमर, सपोज मैंने तुमको उधार में बेचा, हालांकि हम लोग उधार में नहीं बेचते, हमारा हंड्रेड परसेंट एडवांस है, हमने उधार में बेचा, फिर आपसे थोड़े से पैसे लिए, फिर आपको बेचा, फिर पैसे लिए, फिर बेचा, फिर पैसे लिए, तो एक नेट बैलेंस आएगा ना डेटर का। सो एसेट लाइबिलिटी कभी भी फॉर the year नहीं होता। जब मैं यहाँ आया था मैं पचास हजार रुपए लेके आए थे, अभी पचास रुपए के लाले पड़े हुए हैं। Everything has been spended. तो आज से हफ्ते भर पहले जो पोजीशन थी कैश की, आज वो नहीं है। It keeps on changing.
अगर कोई बोलता है आपके लिक्विडिटी की परिस्थिति बताइए, मैंने आपको एक डायग्राम बताया था, याद है? ये देखो, Financial ईयर एंड यहां हो रहा है, देख रहे हो आप, ये है ना Financial ईयर एंड। तो सारे, सारा का सारा एसेट एंड लायबिलिटी इस दिन का है, है ना? सो Financial स्टेटमेंट है थर्टी फर्स्ट मार्च चौबीस का, लेकिन वो कम्युनिकेट कब किया जा रहा है? सितंबर में। तो सितंबर में तुम छह महीना पहला फाइनल किया हुआ अकाउंट्स, सितंबर में तुम सिक्स मंथ्स बिफोर वाला अकाउंट्स तुम कम्युनिकेट कर रहे हो। What analysis I will do? I can't do anything क्योंकि these datas have become out of date. Can you actually do liquidity analysis? Tell me. यहां पे जो कैश का पोजीशन था, क्या सितंबर में वही रहेगा डिसीजन लेते वक्त? एक्चुअल में होना चाहिए मार्च में साल खत्म हुआ, अप्रैल मई में कम्युनिकेट करो इंफॉर्मेशन, तब फायदा होगा। फायदा तब होगा ना। तो Financial फिगर्स को राइटली कम्युनिकेट करना भी बहुत जरूरी है। अपन को Financial स्टेटमेंट बनाना है, एक्सपेंस इनकम पूरे साल का होता है, इसलिए प्रॉफिट हमारे पूरे साल का आएगा। एक्सपेंस इनकम पूरे साल का होगा, इसलिए हमारा प्रॉफिट भी पूरे साल का आएगा। एसेट लायबिलिटी एज ऑन, इन सबको अपन रिकॉर्डेड आइटम्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे? These are recorded items. अभी आप देखो, हमारे को बैलेंसेस दिया हुआ है, balances as at thirty first March two thousand thirteen they have given us. हमारे को बैलेंसेस दिया हुआ है, दिया हुआ है ना?
इसमें जितना भी एक्सपेंस इनकम है ये सब फॉर the year होगा, मतलब अप्रैल 12 से लेके मार्च 13, और जितना भी एसेट लायबिलिटी होगा वो एज ऑन मार्च 13 होगा। सर नीचे भी कुछ कुछ दिया which do not include the following, इसका मतलब these items are not yet recorded, ये आइटम्स अभी तक रिकॉर्ड नहीं हुआ है, these items are not yet recorded, तो इनको रिकॉर्ड करना पड़ेगा। यस और नो? इनको रिकॉर्ड करेंगे मतलब इनका दोनों एस्पेक्ट रिकॉर्ड होगा। हर ट्रांजैक्शन का एक सिक्के की तरह दो पहलू होता है, head and tail, give and take, receiving giving. मैंने गुड्स खरीदा है तो मैंने गुड्स रिसीव किया, कैश दे दिया बदले में। मैंने एसेट खरीदा है, एसेट आया बदले में कैश दे दिया। मैंने रेंट पेमेंट किया है तो मैं सर्विस रिसीव कर रहा हूं, बदले में मैंने कैश आउटफ्लो दिया है, रिसीविंग एंड गिविंग। तो ये जो ट्रांजैक्शन आप देख रहे हो, एक तो रिवैल्यूएशन करने बोल रहा है जो कि अनरियलाइज्ड होता है, वो अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम, इससे अभी अपने को मतलब नहीं है, यस और नो। और एक हमारा है depreciation during the year. Depreciation मतलब benefit derive from the asset. तो इससे क्या होगा, जो पार्ट आप बेनिफिट डिराइव करोगे वो आपके लिए एक्सपेंस बन जाएगा। अगर मैं आपको सिंपल टर्म्स में बोलूं, मैंने एक एसेट खरीद के लाया हूं, मैंने एक फर्नीचर खरीदा है 1 लाख का, इसकी जिंदगी है 5 साल। मैंने एक एसेट खरीदा है 1 लाख का, इसकी जिंदगी है 5 साल की जिंदगी है इसकी, ठीक है, 1 साल हो गया। How much is benefit derived? Benefit derived in an accounting period, बताओ।
बीस हजार। कैसे पता चला? एक लाख जिंदगी है, पांच साल तक खाएंगे इसको कमा के, इसको यूज करके पांच साल तक अपना पेट पालेंगे। तो बीस हजार जितना बेनिफिट हमने डिराइव कर लिया है, तो यही हमारा एक्सपेंस बनता है। इसी एक्सपेंस को अपन प्यार से बुलाते हैं डेप्रीसिएशन। जैसे तुम सबका नाम अलग अलग है ना, वैसे सारे एक्सपेंस का ना, नाम भी अलग अलग है। किसी मजदूर को खटा रहे हैं सैलरी, किसी का जगह यूज कर रहे हैं इंटरेस्ट, सॉरी रेंट, किसी का पैसा यूज कर रहे हैं इंटरेस्ट बदले में, किसी का पावर सप्लाई यूज कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी, एसेट यूज कर रहे हैं depreciation. Benefit yet to be derived कितना है? Benefit yet to be derived अस्सी हजार, तो ये हमारा बन जाएगा एसेट, है ना? बोलो। ईयर टू डेप्रिसिएशन कितना? Again twenty thousand, asset, very good, ठीक है। अब इसकी अकाउंटिंग दो तरीके से होती है। अपन जो अकाउंटिंग करते हैं ना, it is done in two ways. एक होता है हमारा net method, right, Y zero, Y one, Y two, Y three, Y four, Y five. Asset कितना? एक लाख अस्सी, साठ, चालीस, जीरो। क्या हुआ? क्या हर साल asset is reduced by the amount of depreciation. हर साल हमने एसेट को रिड्यूस कर दिया है by the amount of depreciation.
ठीक है। अब एक होता है हमारा ग्रॉस मेथड। ग्रॉस मेथड क्या बोलता है मालूम है? बोलता है आपने एसेट खरीदा है, कैश आउटफ्लो आपका यही हो गया, हर साल आप ट्वेंटी थाउजेंड का आप डेप्रीशिएशन दे रहे हैं, मतलब एक्सपेंस बुक कर रहे हैं। एक्सपेंस बुक कर रहे हैं मतलब प्रॉफिट कम हो रहा है, but cash flow is not changing. हर साल बीस हजार से आपका प्रॉफिट कम हो रहा है, डेप्रिसिएशन खर्चा होता है ना, बट आपका कैश फ्लो चेंज नहीं होगा। कैश फ्लो क्या है? एक लाख। कैश फ्लो तुम्हारा इंटैक्ट है, शुरू में जो लग गया सो लग गया, बार बार थोड़ी लग रहा है एक लाख रुपया, ये मैंने शुरू में पेमेंट कर दिया। अभी मेरा cash flow is not changing, profit मेरा डिक्रीज हो रहा है बट कैश फ्लो चेंज नहीं हो रहा, कैश फ्लो इंटैक्ट है। एक इंसान की अगर बात करूं, मैंने पांच सौ में सामान खरीद के लाया, मैंने हजार में बेच दिया, तो मेरे पॉकेट में कितना है? पांच सौ, और मेरा प्रॉफिट कितना है? पांच सौ। पांच सौ में मैं खरीद के लाया, हजार में मैं बेच दिया, तो मेरा प्रॉफिट पांच सौ, कैश भी पांच सौ। तो यूजुअली जो प्रॉफिट होता है उतना कैश होता है, but not because of depreciation. Depreciation में प्रॉफिट कम दिखेगा, कैश फ्लो ज्यादा दिखेगा, क्योंकि कैश इसका शुरुआत में चला जाता है। डेप्रिसिएशन देने का एक मकसद होता है, वो मकसद क्या मालूम है?
Funds for replacement. आज से पांच साल बाद ये एसेट का वैल्यू क्या होगा? Zero. Can you use this asset after five years? Absolutely no. So what you do, you, you will be needing a new one. आपको नया एसेट का दरकार पड़ेगा, हाँ या ना बोल दो भैया। आपको नया एसेट का दरकार पड़ेगा, तो नया एसेट का पैसा कहां से लाएंगे? कहां से लाएंगे? हमको नया एसेट का पैसा चाहिए वापस से एक लाख रुपया। ये तो मेरा शादी हुआ था उस समय, उस समय दहेज आया था, उस समय दहेज आया था, उसी पैसे से मैंने एसेट खरीद लिया, धंधा चालू किया था। अभी पांच साल बाद अगर वापस से एसेट खरीदना तो वापस से शादी करना पड़ेगा। That is not possible ना। पॉसिबल है क्या ये? नहीं पॉसिबल है। For that I have to take a new birth. इस जन्म में संभव नहीं है। तो आपने ये जो पैसे जो आपको उस समय मिल गया था, ये आप वापस से आपको मैनेज करना पड़ेगा, इकट्ठा करना पड़ेगा दूसरा सोर्स है। हर बार हाथ क्यों फैलाएंगे किसी के सामने? प्लानिंग इस तरीके से करो, हर साल आप डेप्रिसिएशन दे रहे हो ना, आपका प्रॉफिट कम हो रहा है बट कैश फ्लो कम, तो कहीं ना कहीं आपका कैश जनरेट हो रहा है हर साल। होगा क्या, जब आप प्रॉफिट कम दिखाओगे ना तो आप ड्रॉइंग्स भी कम करोगे, घर भी आपके कम पैसा जाएगा। वाइफ आपको ये पूछेगी आप कितना कमाते हो, आप बोलोगे एक लाख, तो पूरा एक लाख ले लेगी। अगर आप बोलेंगे अस्सी हजार तो अस्सी हजार लेगी। तो जितना कमाते हो उससे कम बताया करो। जब तुम लोग सात वचन लेगा ना, तो उसमें उसमें एक वचन ऐसा भी है, उसमें बोलता है कि सब कुछ सच सच बताना चाहिए, हर चीज सच सच नहीं बताना चाहिए। तुम्हारी कमाई एक लाख है, बोलो कम, तो खर्चे कम होंगे। तुम्हारी कमाई एक लाख है, तुम अगर बोल दोगे ज्यादा तो तुम गए, कम रिपोर्ट करो। तो प्रॉफिट आपका कम है लेकिन कैश फ्लो तो कम नहीं हुआ ना। तो इंटरनली कहीं ना कहीं सेविंग्स हो रहा है, उस सेविंग से आप एक लाख का नया एसेट खरीद सकते हो। सर सेविंग्स जो हो रहा है वो हमारे बिजनेस में ही ब्लॉक्ड है, हमने तो अलग से नहीं रखा ना, इसलिए अपन बचपन में सिंकिंग फंड भी पढ़ा होगा बहुत जन, sinking fund method of depreciation. उसमें क्या होता है, हम लोग डेप्रिसिएशन देते हैं और उस पैसे को हम लोग बिजनेस से कहीं बाहर इन्वेस्ट करते हैं। तो पांच साल बाद क्या होता है, वो इन्वेस्टमेंट को तोड़ के हम लोग नया एसेट ले लेते हैं। तो कहीं ना कहीं डेप्रिसिएशन देने का एक और मकसद है, क्या? Funds for replacement. So depreciation देने का कई सारे मकसद होते हैं। एक, सर प्रॉफिट निकालना है, एक्सपेंस दिखाना है, है ना? एक हमको प्रॉफिट निकालना है, एक्सपेंस दिखाना है। दूसरा, फंड्स फॉर रिप्लेसमेंट। तीसरा मैचिंग प्रिंसिपल। मैचिंग प्रिंसिपल क्या बोलता है? कॉस्ट ऑफ एसेट को मैच करके दिखाओ। ये एसेट से आप कितना साल कमा रहे हो? पांच साल, तो इसका खर्चा को तोड़ तोड़ के पांच साल में दिखाओ, एक बार में पूरा नहीं। डेप्रिसिएशन का मतलब ये it's a systematic allocation of the cost of the asset over the useful life of the asset, because with this asset you are earning for five years, so इसका cost will be spread over five years. So हर साल डेप्रिसिएशन देने से आपका प्रॉफिट कम हो रहा है, बट कैश फ्लो चेंज नहीं हो रहा है, तो कहीं ना कहीं सेविंग्स जनरेट हो रहा है, उसी सेविंग से आप एसेट खरीद लोगे एक साल पांच साल बाद। तो it is helping you in creating funds for replacement. But after five years there might be a problem, the funds are in the business, it might be blocked somewhere else. Business में कैश है, अकाउंटिंग वाइज समझ में आ रहा है, एनालिसिस करने से समझ में आ रहा है कि पैसा कहीं ना कहीं है बिजनेस में, बट वो अलग से नहीं रखा हुआ है, तो क्या होगा? What will happen? कहीं और यूज हो जाएगा। तो इसलिए लोग क्या करते हैं, जैसे डेप्रिसिएशन देते हैं उतना पैसा कहीं बाहर इन्वेस्ट कर देते हैं, उतना ही अमाउंट को। तो इससे क्या होगा, पांच साल जैसे ही होगा बिजनेस से पैसा नहीं निकालना पड़ेगा, उस इन्वेस्टमेंट को तोड़ो और नया एसेट खरीद लो। This is how it is. इसी तरीके से होता है काम, राइट?
क्लास चल रहा है।
हाँ, क्लास तो चल ही रहा है। हाँ मोहित बोलो। वो गेट ढक देना थोड़ा, और रिमोट लिया तो एसी का रिमोट देना थोड़ा, और वो वाला गेट भी बंद कर दो, उसमें लॉक लगा दे, बस खाली इसको ढक दे। हाँ फिर खुल गया यार वो तो। हाँ डेप्रिसिएशन का तीन ऑब्जेक्टिव होता है। एक होता है तुम्हारा प्रॉफिट निकालना है बोल के डेप्रिसिएशन दिखाना पड़ता है, खर्चा है ना एक टाइप का, तो डेप्रिसिएशन नहीं दिखाएंगे तो प्रॉफिट कैसे निकलेगा।
डेप्रिसिएशन तो दिखाना पड़ेगा ना प्रॉफिट निकालने के लिए। दूसरा हो गया फंड्स फॉर रिप्लेसमेंट और मैचिंग प्रिंसिपल। अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स का वीडियो देख लेना आप लोग, रिकॉर्डेड में है, ठीक है। मैं जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें वो सब करवा रहा हूँ, अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट भी इंपॉर्टेंट है, बट काफी लोगों का किया हुआ है बोल के मैं दिमाग नहीं लगा रहा हूँ, ठीक है। Is it fine? तो ग्रॉस मेथड मैं समझा रहा था, उसके लिए मेरे को ये समझाना जरूरी था। तो ग्रॉस मेथड क्या बोलता है मालूम है? ईयर जीरो वन, ग्रॉस मेथड बोलता है एसेट की वैल्यू एक लाख ही रहेगी हर साल, less funds for depreciation. Depreciation का मैं फंड इकट्ठा करूंगा, पहला साल बीस हजार, दूसरा साल मैं और डेप्रिसिएशन दिया तो फंड कितना बन जाएगा? चालीस। क्या प्रॉब्लम हो रहा? हाँ,
डेप्रिसिएशन कैसे इंक्रीज हो रहा है?
ये फंड है, डेप्रिसिएशन इंक्रीज नहीं हो रहा है। फंड फॉर डेप्रिसिएशन मतलब फंड्स फॉर रिप्लेसमेंट, इसे मैंने फंड लिखा है, राइट। सो ग्रॉस मेथड में क्या होता है, हम लोग इकट्ठा करते हैं, एक डेप्रिसिएशन फंड बनाते हैं। और नेट मेथड में क्या होता है, हम लोग स्ट्रेट अवे एसेट का वैल्यू को रिड्यूस कर देते हैं।
तो यहाँ पे मैं अकाउंटिंग एंट्री लिख दे रहा हूं, बट आपके दरकार नहीं है। डेप्रिसिएशन एक्सपेंस डेबिट और जो एसेट है उसकी वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी क्रेडिट। ठीक है, और इधर में क्या होता है मालूम है? तुम लोग एक बार क्वेश्चन पढ़ो, हाँ, इसके बाद मैं सॉल्व कराऊंगा फिर।
ठीक है, पढ़ लिया तो समझ में आ गया ना ग्रॉस एंड नेट मेथड का कहानी। एसेट की वैल्यू को हम लोग सीधा कम कर देते हैं यहाँ पे, दोनों ही केस में, ग्रॉस हो चाहे नेट मेथड हो। नेट मेथड में फंड्स आर जनरेटेड, बट इसमें internally it is generated, we are not keeping it separately, it might be used up in some other activity. तो प्रॉब्लम सिर्फ यही होगा, जब पांच साल बाद खरीदूंगा तो थोड़ी दिक्कत होगी, फंड्स रेडिली अवेलेबल नहीं होंगे। हम्म, हम्म, हम्म। नहीं, इसमें एसेट की वैल्यू ऐसे नहीं कम होती है, इसमें ऐसे ही दिखाते हैं। अल्टीमेटली आप देखो ना, एसेट का वैल्यू दोनों में नेट सेम ही आ रहा है। इस पे अपन एसेट को डायरेक्टली रिड्यूस कर दें by the amount of depreciation, तो यहाँ पे भी 80 60 40 20 0, इधर भी वही है 80 60 40 20 0। इसमें asset is maintained at historical cost less funds for depreciation. इसको अपन एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन भी बोलते हैं, डेप्रिसिएशन प्रोविजन भी बोलते हैं। तो यहाँ पे अपन डेप्रिसिएशन दे रहे हैं, ऐसा बात नहीं है डेप्रिसिएशन नहीं दे रहे, बट उसको अपने इकट्ठा करते जा रहे हैं, क्योंकि it is, it is, it is helping for funds for replacement, right? Depreciation देने का मकसद क्या है? एक तो अपन को प्रॉफिट निकालना है, तो खर्चा आप दिखा ही रहे हो, एक्सपेंस दिखा रहे हो तो पीएल में आएगा ही। दूसरा funds for replacement, funds for replacement, fund create हो गया ना 1 लाख का,
We have a pro- uh, cash flow more than the profit, right?
दोनों में ही है।
पाँच साल के बाद खरीदने हैं।
अरे 5 साल ज-, देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये अकाउंटिंग करने का तरीका है, दोनों में ही तुम्हारा cash flow is more than profit, दोनों ही में। जरूरी नहीं है मैंने फंड बनाया मतलब क्या कि पैसे बाहर इन्वेस्ट हो गए, पैसे आपको अलग से इन्वेस्ट करने पड़ेंगे हर साल। एवरी ईयर आपको investment debit cash credit twenty twenty thousand करके, ये अलग से एंट्री है सिंकिंग फंड। ये मैं आपको डेप्रिसिएशन के अकाउंटिंग एंट्री बता रहा हूं। लोग दो तरीके से अकाउंटिंग करते हैं, कुछ लोग डायरेक्टली एसेट की वैल्यू को रिड्यूस कर देते हैं, तो यहाँ पे आपको एसेट रिलेटेड एक ही बैलेंस दिखाई देगा। कुछ लोग फंड भी क्रिएट करते हैं, फंड क्रिएट किया that doesn't mean कि पैसा भी बाहर इन्वेस्ट हो गया, अलग से इन्वेस्ट करना पड़ेगा।
डेप्रिसिएशन देने से आपका प्रॉफिट कम हो रहा है, कैश फ्लो कम नहीं हो रहा, कैश फ्लो इंटैक्ट है। Internally funds are getting saved, क्योंकि आप कम प्रॉफिट दिखा रहे हो, मतलब कम ड्रॉइंग्स करोगे तो हर साल प्रॉफिट कुछ ना कुछ सेव हो रहा है। कैश फ्लो इंटरनली पाँच साल बाद आपको नया एसेट खरीदना, आपको दिक्कतें आएँगी, क्योंकि that cash which is internally saved might be typed up in some other activity. You might have purchased goods, you might have purchased some other asset. तो इसलिए लोग क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट भी करते हैं बाहर। तो this entry is something else. ये मैंने डेप्रिसिएशन करने के दो तरीके बताए आपको। अकाउंटिंग एंट्री, यहाँ पर अकाउंटिंग एंट्री टच नहीं होगा, लेकिन जब आप फाइनल अकाउंट बनाएँगे तो आपको ये सब चीज दिखेगा। तो नेट मेथड में आपको एसेट रिलेटेड एक ही आइटम आएगा, एसेट बैलेंस, और ग्रॉस मेथड में आपको एसेट भी आएगा, उससे रिलेटेड फंड बैलेंस भी आएगा। तो आप दोनों को नेट माइनस करोगे तब जाके आपको नेट बैलेंस आएगा। This is nothing, this is net balance ना। वहाँ डायरेक्टली नेट बैलेंस आ रहा है, यहाँ पे फंड्स को माइनस करने के बाद आपका नेट बैलेंस आ रहा है। Under both the cases profit is reduced, cash flow is intact. अगर आप उस कैश फ्लो को बिजनेस में रहने देंगे तो पाँच साल बाद आपको दिक्कत आएगी, funds may not be readily available. तो Best तरीका क्या है, जब आप फंड क्रिएट ही कर रहे हो तो उतना रुपया बाहर इन्वेस्ट करो, मतलब जितने का आपने फंड बनाया आपका इन्वेस्टमेंट भी उतने का ही होना चाहिए। Is it fine? चलिए क्लियर, चलो एडमिनिस्ट्रेटिव सैलरी एक्सपेंस है। अच्छा, तो आपको ट्रायल बैलेंस दिया यहाँ पे, क्वेश्चन में आपको ट्रायल बैलेंस दिया बट डेबिट क्रेडिट करके नहीं दिया, समझ रहे हो? अगर डेबिट क्रेडिट करके दे देगा तो हमारा काम और आसान हो जाएगा। कैसे बोलो तो, डेबिट मतलब या तो एसेट या एक्सपेंस, क्रेडिट मतलब या लायबिलिटी इनकम, बट यहाँ पे डेबिट क्रेडिट नहीं दिया, अपने को नेचर से समझना पड़ेगा। अब मान लो खाली यहाँ पे सैलरीज बोल देता, पीएल में तो जाएगा लेकिन कहाँ पे जाएगा? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में जाएगा, एडमिनिस्ट्रेटिव में जाएगा कि सेलिंग में जाएगा? कैसे मालूम? सेल्समैन का भी सैलरी हो सकता है, प्रोडक्शन वर्कर का भी सैलरी हो सकता है, अज्यूम नहीं। इस टाइप का पीएल का फॉर्मेट में प्रॉब्लम क्या है, ये फंक्शनल पीएल है, इसको क्या बोलते हैं? Functional PL.
This PL suppose suppose करो डेप्रिसिएशन किधर डालोगे? डेप्रिसिएशन अगर प्लांट एंड मशीनरी का है तो कॉस्ट ऑफ सेल्स में आएगा, प्रोडक्शन रिलेटेड हो गया ना, यहां सब प्रोडक्शन रिलेटेड आता है। ये हो गया ऑफिस एडमिन और ये सेलिंग रिलेटेड। अगर डेप्रिसिएशन ऑन प्लांट है तो वो प्रोडक्शन रिलेटेड में आएगा, डेप्रिसिएशन ऑन फर्नीचर है तो वो ऑफिस रिलेटेड में आएगा, डेप्रिसिएशन ऑन डिलीवरी वैन है तो वो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में आएगा। सो ये पीएल हमारा फंक्शनल पीएल है। इंडिया में जो पीएल का फॉर्मेट है ना वो फंक्शनल पीएल नहीं है। इंडिया बोलता है total income minus total expenditure. India बोलता है total income minus total expenditure. बोला वहां पे सैलरी सारा इकट्ठा होगा, अलग-अलग नहीं होगा। लेकिन काफी सारे कंट्री में ऐसा फॉर्मेट भी, इंडिया में पहले ऐसे ही फॉर्मेट था, अभी जो नया कंपनीज एक्ट आया उसमें फॉर्मेट चेंज हो गया है। इंडिया में बोलता है टोटल इनकम, टोटल इनकम में आएगा revenue plus other income, revenue plus other income करके सीधा टोटल इनकम, टोटल एक्सपेंडिचर में कॉस्ट ऑफ सेल्स, सारा का सारा सैलरी एक साथ, फाइनेंस कॉस्ट एक साथ, डेप्रिसिएशन एक साथ, अलग-अलग नहीं है। लेकिन यहाँ पे फंक्शनल है। इससे रेशियो एनालिसिस करने में इजी होगा। इंडिया वाला जो फॉर्मेट है उसमें रेशियो एनालिसिस करने में बहुत डिफिकल्ट होगा। ग्रॉस प्रॉफिट निकाला GP by sales into hundred, net profit निकाला net profit by sales into hundred, operating profit margin, cost to sales ratio सब आ जाएगा इजीली। लेकिन इंडिया वाला जो फॉर्मेट है उसमें रेशियो एनालिसिस करना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। उसके लिए अलग से आपको इस टाइप का पीएल वर्किंग नोट में बनाना पड़ेगा। So in India we are following non functional PL, ठीक है ना। तो इसको अपन फंक्शनल पीएल भी बोलते हैं।
ये चेंजेस कब हुए थे?
ये तो यूके का फॉर्मेट है। 2013 में जब कंपनीज एक्ट आया था नया, सो हम लोग को करना है अप्रैल 2013 वाला क्वेश्चन, स्टेटमेंट ऑफ, ठीक है, पूरा फॉर्मेट मेरे को रट गया है। Revenue less cost of sales, आ गया ग्रॉस प्रॉफिट, ठीक है, अभी हम लोग को क्या करना है, ठीक है, अरे यार, अभी हम लोग को क्या करना है, जैसे ही हमारा नोट नंबर वन, ये हमारा नोट टू, ये हमारा note three. Cost of sales मतलब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में बहुत सारा चीज आएगा, लेबर आएगा, मटेरियल आएगा, अदर एक्सपेंसेस आएगा। ठीक है दोस्तों, twenty marks today you will take in your pocket. बढ़ू आगे। अभी हमने क्या करना है, यहाँ पे तीन खांचा बना लेना है। ये हमारा note one cost of sales, ये हमारा नोट टू एडमिन एक्सपेंसेस, ये हमारा नोट थ्री सेलिंग एक्सपेंस। ठीक है भाई, बढ़ू आगे कि नहीं बढ़ू? नहीं बढ़ू, बढ़ू।
बढ़ रहा हूं आगे, हाँ? बढ़ जाऊं, चलो। एडमिनिस्ट्रेटिव सैलरी सब रुपीज इन पाउंड है, मतलब अमाउंट इन थाउजेंड्स है। एडमिनिस्ट्रेटिव सैलरी किसमें आएगा? नोट वन टू थ्री, जल्दी बोलो। हाँ, सैलरीज इधर आएगा, सब पाउंड इन थाउजेंड है, छत्तीस सौ। एडवर्टाइजिंग बोल भाई, फ्री में आएगा, ठीक है ना। बैंक ओवरड्राफ्ट लाइबिलिटी है, ये लोन लिया ना आपने, overdraft limit, liability balance sheet में जाएगा, तो इसमें मार्क करके रख लेंगे, लाइबिलिटी में ही है। बैलेंस शीट तो अपने कल सीखेंगे ना। बिल्डिंग का देखो दो फिगर दिया हुआ है, एक वैल्यूएशन भी दिया और एक डेप्रिसिएशन भी दिया है। इसका मतलब ये डेप्रिसिएशन क्या है? फंड फॉर डेप्रिसिएशन, ये फंड है। एसेट का दो रिलेटेड वैल्यू दिया हुआ है ना, एसेट होगा डेबिट बैलेंस, फंड होगा क्रेडिट होगा, राइट। तो ये बैलेंस शीट आइटम है। करंट ईयर का डेप्रिसिएशन खर्चा भी माना जाएगा और फंड में भी ऐड होगा। इस साल का जो डेप्रिसिएशन देंगे तो पिछले साल का है ना, अभी इस साल का दिया कहाँ है? देखो पॉइंट नंबर टू एडजस्टमेंट में दिया हुआ है नीचे, पॉइंट नंबर वन रिवैल्यूएशन का है, पॉइंट नंबर टू डेप्रिसिएशन का है। कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री कंज्यूम दे दिया फोर थर्टी फाइव, कहां जाएगा? Inventory consumed four thirty five. Delivery vehicle running cost मतलब पेट्रोल, डिलीवरी व्हीकल की कॉस्ट और उसकी डेप्रिसिएशन बैलेंस शीट, डेप्रिसिएशन मतलब फंड्स फॉर डेप्रिसिएशन, ठीक है। डिविडेंड पेड ना, फाइनेंस कॉस्ट क्या होता है? जो ब्याज लोन लेते हो उसका ब्याज, डिविडेंड पेड इक्विटी में आएगा ना, बैलेंस शीट। शेयर होल्डर को डिविडेंड दिया है हमने, ये फाइनेंस कॉस्ट नहीं माना जाएगा। हमने, हम धंधा करते हैं, थोड़ा सा लोन लेते हैं, अपना पैसा लगाते हैं, तो लोन का जो ब्याज है वो फाइनेंस कॉस्ट है। लोन का जो ब्याज है वो फाइनेंस कॉस्ट है, समझ रहे हो? लोन का जो ब्याज है वो फाइनेंस कॉस्ट है, ये फाइनेंस कॉस्ट नहीं है, ये इक्विटी है, मतलब हमारा इक्विटी कम हो जाएगा। डिविडेंड दे दिया ना, यूजुअली मैंने आपको बताया प्रॉफिट ऐड होता है कैपिटल में। आज मानने हमने एक लाख रुपया लगाया, उसमें मैंने बीस हजार कमाया, तो हमारा इक्विटी कितना हो जाएगा? एक बीस, उसमें से दस हजार डिविडेंड दे दिया तो इक्विटी कम हो जाएगा ना। प्रॉफिट से इक्विटी बढ़ता है, डिविडेंड से इक्विटी कम होता है। It is not an expense, dividend is not an expense. Factory running cost इसमें आएगा, ठीक है। फाइनेंस कॉस्ट थर्टी एट फोर हंड्रेड कहां जाएगा? इधर आएगा, thirty eight four hundred finance cost, ठीक है ना।
Inventory at 31st March 2013, closing stock balance sheet. अब ध्यान से सुनना, यहां हमारा इन्वेंट्री कंज्यूम दिया हुआ है, कंज्यूम मतलब स्टॉक इसमें से ऑलरेडी एडजस्ट हो चुका है, ये हमारा रेवेन्यू के साथ मैच हो चुका है। आज अपन 100 पीस खरीदते हैं, बेचते 80 पीस हैं। दिल पे हाथ रख के बताना, सेल्स ऑफ 80 पीस से purchase of how many piece you will deduct? You purchased 100 piece, आपने परचेज किया है 100 पीस, अमाउंट से मतलब नहीं है, सेल्स किया आपने 80 पीस। जब आप नेट प्रॉफिट निकालोगे, सेल्स फॉर 80 पीस से आप purchase for how many piece? 80। Matching principle, जितने का रेवेन्यू है उतने का ही ना खर्चा माइनस होगा भाई। मछली थोड़ी बेच रहे हैं जो अगले दिन नहीं बेच पाएंगे। अगर ये पेरिशेबल होता तो मैं तुम्हारी बात मानता भी, तब परचेज भी 100 पीस का आता। इसका मतलब कहीं ना कहीं तुम ये परचेज में से माइनस ट्वेंटी कर रहे हो, और ये माइनस ट्वेंटी क्या है आपका, और ये क्लोजिंग स्टॉक को आप अगला साल बेच के कमाएंगे, तो इस साल का ये क्या बनेगा? तो इसका दो ट्रीटमेंट होगा, परचेज से लेस भी होगा और बैलेंस शीट एसेट में भी जाएगा। लेकिन इस क्वेश्चन में क्या है दोस्त, इस क्वेश्चन में क्या है दोस्त? कंज्यूम्ड ऑलरेडी एडजस्टेड है, इसीलिए तो क्लोजिंग स्टॉक एसेट दिखाया हुआ है ट्रायल बैलेंस में। परचेस कॉस्ट से ये ऑलरेडी माइनस हो चुका है क्लोजिंग स्टॉक, तभी ना क्लोजिंग स्टॉक जन्म लिया। आज क्लोजिंग स्टॉक जन्म कहां से लेगा? इसी में से ना क्लोजिंग स्टॉक है। Out of purchase only we have something left. एक चीज को दो चीज दिखा सकते हो क्या? फर्नीचर एसेट भी है, फर्नीचर एक्सपेंस भी नहीं। Furniture to the extent of 20,000 depreciation is an asset, sorry, furniture to the extent of 20,000 is an expense, remaining 80 is asset. Next year again 20 is expense, remaining 60 is asset. तो इसी परचेस में से 20 क्लोजिंग स्टॉक एसेट बच गया। एसेट क्यों? क्योंकि अगला साल बेच के कमाएंगे।
हमको इस परचेस को एडजस्ट करना है, एडजस्ट करना है, एडजस्ट करना है, एडजस्ट करना है, एडजस्ट करना है। एडजस्ट कैसे होगा? इसको माइनस करके होगा, तब जाके इसको आप एसेट दिखा पाओगे। तब जाके सुनो, एक होता है दो टाइप का इन्वेंट्री सिस्टम होता है, ये आप लोग सीखेंगे जो लोग अकाउंटिंग स्टूडेंट होता है ना, दो टाइप का इन्वेंट्री रिकॉर्ड सिस्टम होता है। एक होता है आपने खरीदा कितना, 100 पीस, इसमें से बेचा कितना, 80, 20 स्टॉक, यही है ना breakup. You purchase how much, 100, 80 you sold, 20 stock, it means 80 is cost of sales, 20 is asset. तो वन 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 ट्रीटमेंट क्या बोलता है, एक मेथड वन, मेथड वन क्या बोलता है, treat inventory as expense. Inventory को आप खर्चा मानिए, जो बच जाएगा उसको आप एसेट दिखाइए। दूसरा, ट्रीट इन्वेंट्री एज एसेट, जो बिक जाएगा उसको कॉस्ट ऑफ सेल्स, बाकी एसेट तो बचा हुआ ही है ना। यहां पे बोला है जो बिक जाएगा उसको कॉस्ट ऑफ सेल्स में दिखाओ, बाकी automatically left over is asset, yes और नो। तो यहां पे क्या होगा, purchase minus stock is COGS. इधर में अकाउंटिंग का तरीका अलग अलग है। Purchase minus stock is cost of sales. एक आदमी होता है जो हिसाब किताब नहीं रखता है, कोई हिसाब नहीं है, परचेस का कोई हिसाब नहीं है उसके पास, क्या करेगा वो? उसको मालूम है टोटल परचेस वो कितना किया है। If I am not keeping record of inventory, मेरे पास इन्वेंट्री का कोई हिसाब नहीं है, तो in that case I know my total purchase, nothing else. At the end of the year I will go to my godown and count my stock. So from purchase when I subtract my stock, left is what sold, that becomes my cost of sales. एक आदमी होता है जो एक एक इन्वेंट्री आया उसका हिसाब रख रहा है, तो वो क्या करेगा, जो बिकेगा उसको कॉस्ट ऑफ सेल्स, बाकी left over is what, stock.
एक बोलता हम हिसाब ही नहीं रखेंगे, साल के अंत में मैं जाऊंगा स्टॉक की गिनती करूंगा, साल के अंत में मैं जाऊंगा मैं स्टॉक की गिनती करूंगा, जो बच जाएगा वही हमारे लिए क्लोजिंग स्टॉक। तो उसको अगर कॉस्ट ऑफ सेल्स निकालना है तो कैसे निकालेगा वो? Purchase minus stock. एक आदमी बोलता है नहीं मैं पाई पाई का हिसाब रखा हूं, तो वो जो बेचेगा उसको कॉस्ट ऑफ सेल्स में डालेगा, बाकी तो उसके पास बचा हुआ तो एसेट है ही। This is followed no records, ये वाला में कोई रिकॉर्डिंग नहीं होता है, नो रिकॉर्ड्स। यहाँ पे प्रॉपर रिकॉर्ड्स। इसी को, इसको अपन फिजिकल इन्वेंट्री सिस्टम बोलते हैं मेथड वन को। मेथड टू को अपन बोलते हैं continuous stock taking, perpetual inventory system. ये सब अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजीज है, इसमें कोई रिकॉर्ड नहीं है। You count, you count at end of the year. So this is your stock, from purchase subtract stock, rest is cost of sales. यहां पे you keep proper record, सौ पीस आया है, अस्सी बिका, तो अस्सी को कॉस्ट ऑफ सेल्स में डालो तो ऑटोमेटिकली स्टॉक अकाउंट में कितना बचेगा, ट्वेंटी। इसका है फिजिकल इन्वेंट्री सिस्टम पहला वाला का, और इसका है परपेचुअल इन्वेंट्री सिस्टम।
ठीक है, तो इस क्वेश्चन में भी वही है, देखो प्रॉपर रिकॉर्ड्स मेंटेन्ड है, इसलिए लोग कंज्यूम्ड अलग दे दिया, स्टॉक अलग दे दिया। जिस क्वेश्चन में क्लोजिंग स्टॉक अलग से देगा ना, मतलब समझ जाना वो फिजिकल इन्वेंट्री सिस्टम है। जिस क्वेश्चन में क्लोजिंग स्टॉक नीचे देगा, इसका मतलब स्टॉक वो लोग काउंट किया है, लेकिन यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक कहाँ है, ट्रायल बैलेंस में। तो ट्रायल बैलेंस में क्लोजिंग स्टॉक है, मतलब इसका मतलब क्या, they are having proper record, इतना कंज्यूम्ड इतना स्टॉक। इसमें तुमको डेली बेसिस पे मालूम चल जाएगा कितना स्टॉक कितना कॉस्ट ऑफ सेल्स, मेथड टू में। और इसमें एंड ऑफ द ईयर तुमको मालूम चलेगा जब तुम स्टॉक माइनस करोगे परचेस से कि इतना कॉस्ट ऑफ सेल्स है, बाकी का हमारा स्टॉक है। ट्राई टू अंडरस्टैंड। इसमें तुम डेली बेसिस पे, अरे भैया कितना आया कितना बिका, इनफ्लो आउटफ्लो इनफ्लो आउटफ्लो, तो हम आज के दिन middle of the year also I can tell okay this is cost of sales, this is my closing stock. When I'm keeping record, I, I will be able to tell any point of time. Now you just check my accounts and I'll tell, update you. So list of balances mein you are finding consumed as well as stock. It means it is method 2. But sometimes you won't find stock in balance sheet. Sorry, trial balance. आपको नीचे मिलेगा, इसका मतलब अभी तक फाइंड आउट नहीं हुआ है। It means they are following method 1. End of the year में मालूम चलेगा, counting end of the year होगी। तो लास्ट में मालूम चला, लास्ट में एडजस्टमेंट करके उसको फिर एसेट दिखाएंगे। यहाँ पे एवरी डे आपको मालूम रहेगा क्या मेरा कॉस्ट ऑफ सेल्स है, क्या मेरा क्लोजिंग स्टॉक है। एनीवे, सो ये हम लोगों को मालूम है। तो यहाँ पे कंज्यूम दिया हुआ है, तो जो हमारा क्लोजिंग स्टॉक है वो सीधा का सीधा बैलेंस शीट एसेट में जाएगा, राइट। लैंड उसकी वैल्यूएशन दी हुई, लैंड का वैल्यू दिया हुआ है। अच्छा, लैंड में डेप्रिसिएशन का फंड नहीं है, क्यों नहीं है मालूम है? क्योंकि लैंड पे डेप्रिसिएशन नहीं होता है। अच्छा, लोन छोड़ दो, बैलेंस शीट। मशीनरी कॉस्ट उसकी डेप्रिसिएशन, हाँ, बैलेंस शीट। वेजेस, 195। Retained earning is part of equity, retained earning equity होता है, रिवैल्यूएशन रिजर्व भी इक्विटी का पार्ट है। रेवेन्यू 1686, ठीक है। सेल्स सैलरी 84, इधर आएगी ना। Share capital is equity, trade payable balance sheet liability और trade receivable balance sheet asset, ठीक है। तो इतना सही है, दो एडजस्टमेंट बचा, हम लोग कल कंप्लीट करेंगे इसको, ठीक है। अभी क्लास है दूसरा, आप लोग ट्राई करके आइएगा और वीडियो आप लोग देखिए, please watch video from last जो बैच है उसका, उसका वो भी देख सकते हैं। रिकॉर्डेड वाला, रिकॉर्डेड वाला छोड़ दो, जो लास्ट जो सितंबर वाला जो लाइव बैच है ना, लाइव क्लास का जो फोल्डर है सितंबर 2024 वाला से आप देखिए, उसमें आपको बढ़िया से दिखेगा, ठीक है। एक जन ने ओके भी लिख दिया है।